हेलो दोस्तों, आज हम यहाँ पर बात करने वाले हैं Stove Kraft Ltd की। इस शेयर से रिलेटेड इसके फंडामेंटल, टेक्निकल सब कुछ यहाँ पर जानते हुए नजर आएंगे एक एक करके, है ना। जानेंगे कि यहाँ पर शेयर अच्छा है कि नहीं है। आज यहाँ पर लगभग 10% की तेजी हुई है, क्या यहाँ पर दिखाई देता है वो सब चीज़ों से रिलेटेड बातें करेंगे। बट बिफोर द वीडियो में आगे बढ़े रिक्वेस्ट करूंगा, I Am Smallcap Investor जो कि आपका चैनल है, इसे सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को हिट करें, ऑल की नोटिफिकेशन को ऑन करें। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन है नहीं, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करना है, चीज़ों को सीखना है, सीखने के लिए वीडियोज है, जाके एक एक करके वीडियोज देखिए, बहुत सारी चीज़ें आपको सीखने को मिलेगी। साथ में अगर आप अच्छे से सीखना चाहते हैं, आप STOCK MARKET में प्रो बनना चाहते हैं, आप चाहते हो कि STOCK MARKET में एक करियर भी बना, बनाया जा सकता है, तो आप हमें double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven पे पिंग कर सकते हैं, कॉल मैसेज व्हाट्सएप के थ्रू। बेसिक्स टू एडवांस यहाँ पर हम टेक्निकल रिसर्च, फंडामेंटल, कब लेना है, कब बेचना है, क्यों लेना है, क्यों बेचना है, ये सब कुछ आपको बताता हुआ नजर आऊंगा। पच्चीस हजार रुपये का कोर्स है, ओके। इसके अलावा थ्री मंथ्स की hand holding, strategy use in stock market, online note सब कुछ दिया जाएगा। एक बार कोर्स कंप्लीट हुआ, पीछे मुड़ के देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। याद रखिए, पीछे मुड़ के देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अच्छा खासा आपको एक्सपीरियंस मिलेगा, अच्छा खासा आपको पता चलेगा कि शेयर क्यों भागता है, कि शेयर क्यों गिरता है, सब कुछ ए टू जी समझ में आएगा। बाकी साथ में काम भी करना है तो आप इन्हीं नंबरों पे कांटेक्ट करिए, साथ में हम काम कर सकते हैं। पोर्टफोलियो जितना बड़ा हो उतना अच्छा। और यहाँ पर आप देखिए I'M Smallcap Investor को सब्सक्राइब कर लीजिए। और यहाँ पर वीडियोस बनती रहती है, कल भी आप देखेंगे वीडियो बनाई थी, आज इसका प्राइस देखिएगा, इससे पहले ही वीडियो बनाई है, वहां पर आप देखिएगा तो आपको चीजें समझ में आती हुई नजर आएगी। अब बात करते हैं हम यहाँ पर स्टोव क्राफ्ट की, कंपनी करती क्या है। यहाँ पर देखिए, ये जो कंपनी है ना, एक अच्छी कंपनी है पहली बात, और ये 1999 में यहाँ पर इनकॉर्पोरेटेड हुई थी by the mister, by mister Rajendra Gandhi, है ना। It manufacture a wide range of kitchen solution under Pigeon, है ना। आपने यहाँ पर देखे होंगे बहुत सारे बर्तन आते हैं, ओके, जो कि पीजन के नाम से आते हैं। Gilma brand and acts as the exclusive partner for kitchen appliances of Black Decker premium brand, है ना। तो यहाँ पर कुकिंग और कुक, कुकिंग और कुकिंग वेयर और यहाँ पर आप देखेंगे कुकिंग अप्लायंसेस से रिलेटेड ये कंपनी काम करती हुई नजर आती है। और यहाँ पर आप देखेंगे रिसेंटली इन्होंने यहाँ पर एलईडी बल्ब और ऑक्सीमीटर भी यहाँ पर लगाते हुए नजर आया है। तो एक बार आप यहाँ पर इनकी वेबसाइट पर जाएंगे तो आपको पूरा का पूरा आइडिया लग जाएगा कि 23 साल की जर्नी है, है ना। 12 कंट्रीज में काम करती है। और यहाँ पर आप देखेंगे आईपीओ के बाद से इनका शेयर लगातार गिरता हुआ नजर आया। उसके पीछे का रीजन भी मैं आपको बताऊंगा। पीजन के इनके ब्रांड, ब्रांड है, है ना, और अच्छा खासा ब्रांड है।
आप किसी भी मार्केट में जाएंगे ना, आपको इसके प्रोडक्ट इजीली यहाँ पर दिखाई देंगे। पिजन के यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये एक ब्रांड हो गया इनका, गिल्मा एक पर्टिकुलर दूसरा ब्रांड हो गया, ठीक है। इसके अलावा अलग-अलग इनके अलग-अलग ब्रांड है, अच्छा खासा कंपनी काम करती हुई नजर आती है। अब थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, ठीक है, समझ में आ गया होगा बिजनेस मॉडल क्या है। इसी का ही अगर आप पीयर्स कंपनी में जाओगे तो एक और आ, मुझे अभी याद नहीं आ रहा है, ठीक है, वो भी एक बहुत बड़ी कंपनी है और वो बहुत पहले से है उधर, उसने तो मल्टी बैगर रिटर्न यहाँ पर दिए, ठीक है। मार्केट कैप की बात करें तो देखिए अगेन सत्रह हजार सत्रह सौ तिरासी करोड़ रुपए का मार्केट कैप है, मतलब स्मॉल कैप है। और जब मैं स्मॉल कैप की बात करूं तो दो चीज सबसे पहले याद रखिएगा कि हमारे चैनल का नाम I am Smallcap Investor और हमारी एक्सपर्टीज इसमें है। दूसरा, जब स्मॉल कैप की बात करूं तो याद रखिए जब शेयर भागेगा तो आपको दिखाई देगा कि शेयर कितना भाग गया एक साथ, बट आप मैक्सिमम चार्ट पैटर्न पे जाओगे तो आपको समझ में आएगा कि शेयर गिरता भी है, कि हजार रुपए वाला स्टॉक्स तीन सौ, साढ़े तीन सौ, चार सौ रुपए पे भी आ जाता है। तो ये स्मॉल कैप की पहचान है, तो इसलिए हजम करना सीखना पड़ेगा। आपको समझ में आना चाहिए कि यहाँ पर कब लेना है, कब बेचना है, यहाँ पर बेचना था, यहाँ पर लेना है, तो वो चीज़ें आपको समझ में आनी चाहिए स्मॉल कैप के लिए। अदरवाइज आप ट्रैप हो जाओगे, आपका पैसा कभी नहीं बनेगा। और ये हम अपनी चीज में सिखा, हमारे कोर्स में सिखाते हैं कि क्यों, क्या, कैसे के जवाब जो हम देते हैं ना कि शेयर यहाँ से ही क्यों भागा, यहाँ से ही क्यों गिरा, ओके, रिस्क मैनेजमेंट क्या होती है, रिस्क रिवॉर्ड रेशियो क्या होता है, वो चीजें जब हम बताते हैं ना, तब आपको यहाँ पर समझ में आ जाएगा कि STOCK MARKET में काम किस तरीके से करते हैं और स्मॉल कैप में ही पैसा है, वो आपको यहाँ पर समझ में आ जाएगा। मार्केट कैप स्मॉल कैप है, पी की बात करें 52 का, इंडस्ट्री का पी 82 का है, तो सस्ता नजर आता है, है ना। आर ओ सी आर ओ ई की बात करें तो कुछ खास है नहीं। ग्रॉस प्रॉफिट मार्जिन की बात करें थर्टी वन पर, थर्टी सेवन परसेंट का है लास्ट क्वार्टर का। इसके अलावा सेल्स ग्रोथ यहाँ पर 6% के, रिटर्न ऑन एसेट भी है और डेट 58% के आसपास का यहाँ पर, अ, डेट है, 10 की फेस वैल्यू है। डिविडेंड अभी कंपनी देती नहीं है। थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पर आपको समझ में आएगा, अ, यहाँ पर आप देखिए कंपनी से रिलेटेड सेल्स, तो यहाँ पर आपको दिखाई दे रही होगी कि सेल्स पहले स्टार्टिंग में बीच में यहाँ पर बढ़ी थी और यहाँ पर आप देखेंगे तो लगभग एवरेज सेल रही है, ऐसा कुछ आ, अनोखा होता हुआ नजर नहीं आ रहा है। और जब तक अनोखा नहीं होता तब तक शेयर में उस तरीके की जान नहीं आती, इस चीज को आपको समझना होगा। ऑपरेटिंग प्रॉफिट, इसलिए हम जब भी आ, हम खुद इन्वेस्ट करते हैं तो हम देखते हैं कि अनोखा क्या हो रहा है, है ना, अलग कौन सी स्टोरी चल रही है। जब तक अलग स्टोरी आप नहीं पकड़ोगे, जब आप समझोगे नहीं कि क्या है शेयर में, क्यों भाग रहा है, किस लिए भाग रहा है, रीजन भी तो होना चाहिए ना। आ, बहुत सारे स्टॉक्स ऐसे भी होते हैं कि बिना रीजन के भागते हैं, है ना। अगर मैं आपको एग्जांपल दूं तो यूनिटेक देखिए, आप देखेंगे 1700 करोड़ का घाटा है इस पर्टिकुलर क्वार्टर में, बट शेयर अपर सर्किट में चल रहा है, है ना। तो ऐसे नहीं चलती, आपको चीजों को समझना पड़ेगा, जब समझोगे तो पैसा बनेगा।
नेट प्रॉफिट की बात करें तो नेट प्रॉफिट हमेशा पॉजिटिव रहा है, बट यहाँ पर देखिए कहाँ 20 करोड़ का प्रॉफिट, कहाँ केवल 2 करोड़ का प्रॉफिट। ईयरली बेस पे 6 करोड़ के घाटे से यहाँ पर प्रॉफिट में आया है, यहाँ पर ये समझ में आ आता है, बट स्टिल कोई इतना बड़ा 300 करोड़ के यहाँ पर सेल्स में 2 करोड़ का प्रॉफिट कुछ खास प्रॉफिट नहीं है, इस चीज को याद रखिए। ईयरली बेस पे कंपनी का परफॉर्मेंस थोड़ा अच्छा खासा यहाँ पर दिखाई देता है, है ना, बट यहाँ पर आप देखिए कंपनी घाटे से प्रॉफिट में भी आई है, बट 2021 से यहाँ पर नीचे देखिए जब से इसका आईपीओ आया है लगातार शेयर गिर रहा है। और क्या होता है जब आईपीओ आता है ना किसी भी शेयर का, तो अनाप शनाप वैल्यूएशन पे आता है, फिर उसके बाद और भगा देते हैं तो उनकी वैल्यूएशन और बढ़ जाती है। और जब वैल्यूएशन आप जब बाजार में जाओगे, अगर आपको 20 रुपए किलो टमाटर मिल रहे हैं और कोई आपको 50 रुपए किलो दे रहा है तो आप 50 रुपए किलो टमाटर नहीं खरीदोगे, आप 20 रुपए किलो खरीदोगे, है ना। और 20 रुपए किलो में भी आप सोचोगे कि 15 रुपए किलो मिल जाए। तो सेम शेयर बाजार है, आप यहाँ पर चीजें लेने आए हो, जब चीजें लेने आए हो तो इसी भाव से आपको आ, मोल भाव करना है, और मोल भाव वैसे तो किया नहीं जा सकता, आपको वेट करना पड़ेगा पेशेंस के साथ, है ना। आप आगे बढ़ते हैं, रिजर्व्स की बात करें, जहां 27 करोड़ का घाटा था वहां पर 400 करोड़ का यहाँ पर रिजर्व्स है, ठीक है ना। 27 करोड़ के घाटे से चार सौ करोड़ का रिजर्व्स, अच्छी यहाँ पर चीज दिखाई देती है। साथ में हम थोड़ा सा और आगे बढ़े तो यहाँ पर आपको बोरोइंग दिखाई दे रही है कि कंपनी की बोरोइंग बीच में काफी कम हुई, है ना। जब आईपीओ आया तो बोरोइंग बिल्कुल ही कम हो गई, बट यहाँ पर आप देखिए आईपीओ के बाद से लगातार फिर बढ़ने लग गई 256 करोड़ का, है ना। तो ये आईपीओ के टाइम पे जो मैनेजमेंट होता है ना, वो भी कुछ ना कुछ इधर उधर करके रखता है, जो कि आईपीओ आने के बाद यहाँ पर पता चलती है, शेयर मार्केट में लिस्ट होने के बाद पता चलता है। इसलिए जब भी मैं किसी को यहाँ पर पढ़ाता हूँ ना, तो मैं यहाँ पर बताता हूँ कि आईपीओ के स्टॉक्स में कैसे ट्रेड करना है। ऐसा नहीं कि आप आईपीओ का शेयर आया और आपने तुरंत ही पैसे लगा दिए, फिर आप पेटीएम और अलग-अलग जितने भी स्टॉक है ना आप फंसते हुए नजर आते हो, क्योंकि इनिशियली मैं भी इस तरीके से फंसता था। बट जब पूरी स्टडी करके यहाँ पर समझ में आया ना कि आईपीओ के स्टॉक्स में कैसे ट्रेड करना है, उस दिन से आज तक मैं एक भी आईपीओ के स्टॉक में नहीं फंसा, प्रॉफिट लेके निकलाऊंगा, ठीक है ना। घाटे पे मैंने उस दिन से कोई भी स्टॉक यहाँ पर बाय नहीं किया। तो इसलिए कहता हूँ सीखना बहुत जरूरी है, जब तक सीखोगे नहीं पैसा नहीं बनेगा। मेरे से सीखो, किसी और से सीखो, वो अलग बात है, बट मैं अप-, मैं अपने इस कोर्स को ना कहता हूँ कि ये इंडिया का सबसे बेहतरीन कोर्स है। आगे बढ़ते और यहाँ पर देखिए वर्किंग प्रोग्रेस में 30 करोड़ रुपए लगे हुए हैं, इन्वेस्टमेंट कुछ है नहीं। कैश की बात करें तो लगभग 15 करोड़ रुपए का कैश पड़ा हुआ है, पॉजिटिव कैश फ्लोज दिखाई देते हैं। और थोड़ा सा आगे बढ़े तो प्रमोटर्स के पास एज इट इज 55.88% के शेयर है। थैंक्स गॉड कि यहाँ पर इन्होंने अपने शेयर यहाँ पर बेचे नहीं है। एफ आई की बात करें जो, जो 7% 9% थे सारे निकल गए, है ना, क्योंकि रिटर्न बन ही नहीं रहा, कंपनी यहाँ पर उस तरीके का परफॉर्म नहीं कर रही। डी आई की बात करें, डी आई भी लगभग निकल चुके। पब्लिक की बात करें, पब्लिक को चेपा गया है, ये शेयर सिंपल दिखाई दे रहा है, है ना। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं उनतालीस परसेंट, उनतालीस में से अब कुछ लोगों ने जब शेयर बिल्कुल ही यहाँ पर अच्छा खासा गिर गया है, अच्छा खासा का मतलब लगभग लगभग 50% गिरा है ये, है ना, यहाँ पर अगर मैं लो लूँ तो सत्तर परसेंट गिरा, और जब सत्तर परसेंट गिर जाता है तो कहीं ना कहीं थोड़े बहुत शेयर लोग आ जाते हैं और उधर उनमें से कुछ लोग आए, <coughs> शेयर को यहाँ पर खरीदा, ठीक है। आशीष कचोलिया एस इन्वेस्टर, इनके पास भी ये शेयर पड़ा हुआ है, बट इनकी बात अलग है, है ना, ये यहाँ पर रख सकते हैं क्योंकि तीन चार हजार करोड़ रुपए के मालिक है, तो थोड़ा एक परसेंट दो परसेंट रख लिया तो एक परसेंट कितना होता है, मुश्किल से यहाँ पर दस करोड़ के आसपास होता है, तो कुछ बड़ी बात यहाँ पर दिखाई नहीं देती, सत्रह करोड़ बीस करोड़ के आसपास होता है, है ना, तीस करोड़ लगा लीजिए जो कि इनका पूरा का पूरा ये आता है, तो तीस करोड़ रुपए इनके लिए छोटी बात है, तो उनके हिसाब से उन्होंने खरीद लिया, आप खरीद लो, ऐसा नहीं होना चाहिए। तो इस चीज को आपको यहाँ पर समझना होगा। यहाँ पर बाइंग सेलिंग क्या हो रही है वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। पच्चीस अप्रैल दो हज़ार तेईस को यहाँ पर तीन सौ तिहत्तर के भाव पे इमर्जिंग बिजनेस फंड ने यहाँ पर खरीदा भी है, ठीक है ना, और कुछ यहाँ पर बेच भी रहे हैं, तो ये सारा का सारा इसका फंडामेंटल है। बात करते हैं यहाँ पर टेक्निकल से रिलेटेड, टेक्निकल क्या कह रहे हैं, बट उससे पहले रिक्वेस्ट है, I am Smallcap Investor channel को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करें। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करें, एडुकेशनल पर्पज से वीडियो है, और इन नंबरों पे कॉल करके, मैसेज व्हाट्सअप करके कोर्स की इंक्वायरी कर सकते हो, हमारे साथ काम कर सकते हो अगर आपको STOCK MARKET में सीरियस हो तो। यहाँ पर देखिए शेयर गिरा, गिरने के बाद आप देखेंगे साढ़े तीन सौ रुपये से लगभग साढ़े पाँच सौ की तरफ ये बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। आज ही पाँच सौ अड़तालीस रुपये का यहाँ पर हाई भी लगाया है इसने। तो अभी क्या नजर आता है, देखिए स्टेजेस होती है जो कि मैं अपने यहाँ पर कोर्स में सिखाता हूँ। क्या होती है ये देखिए, स्टेज फोर थी, स्टेज थ्री और स्टेज फोर के बाद अगेन स्टेज वन में ये शेयर चल रहा है। तो जल्दबाजी कभी नहीं करनी, ऐसा नहीं कि यहाँ पर आज दस परसेंट भाग गया तो पकड़ लो, ऐसे पकड़ोगे तो फिर कितना स्टॉक पकड़ोगे, फिर आप यहाँ पर बार बार फंसते हुए नजर आओगे, ये शेयर यहाँ से रिवर्स हो जाएगा, है ना, और आपको दो चार पाँच परसेंट दस परसेंट चाहिए नहीं होते, आपको अच्छे पैसे चाहिए, है ना, और बॉटम पे लेने का यहाँ पर कोई फायदा नहीं होता, है ना। हमेशा कोशिश करनी चाहिए ऐसी जगह पर चीज़ों को लेने की कि जहाँ से आप लो और शेयर भागे, ना कि आप लो और लेके आप दो साल बैठे रहो, ऐसा नहीं होना चाहिए। इस चीज़ को भी यहाँ पर समझना है। क्या चीज़ें यहाँ पर दिखाई देती है अच्छी, तो अभी मुझे क्या नज़र आता है जो इसके फाइनेंशियल्स है, मुझे नज़र आता है कि अभी रुकना चाहिए, है ना, रुकना इन द सेंस मुझे लगता है कि तीन छः महीने और शायद, है ना, ये शेयर इधर कंसोलिडेट करेगा। यहाँ पर ऊपर जाता हुआ दिखाई दे रहा है मुझे, बट कितना जाता हुआ दिखाई दे रहा है, पाँच सौ पचासी रुपये तक, पाँच सौ पचासी छः सौ रुपये तक दिखाई दे रहा है। जिस दिन ये शेयर पाँच छः सौ रुपये के ऊपर निकलेगा उस दिन यहाँ पर आप इसमें थोड़ी सी एंट्री लीजिएगा, दो चार पाँच रुपए के स्टॉप लॉस के साथ। आप देखोगे कि शेयर यहाँ पर सात सौ उनचास भी हो गया और फिर उसके बाद ग्यारह सौ भी हो गया। और यही बात मैंने एल आई सी के टाइम पे कही थी, है ना, एल आई सी का, एल आई सी आई का जब ये शेयर था, है ना, नीचे चल रहा था, तब मैंने यहाँ पर इस पर्टिकुलर एरिया में बात करी थी कि इस शेयर को यहाँ पर लेना, है ना, मैंने कहा था सात सौ पचास पे लेना, पैसे बनेंगे, और यहाँ पर देखिए उधर ही पैसे बने। यहाँ पर मैंने बिल्कुल भी नहीं कहा। सेम I R C T C में मैंने यहाँ पर आपको बताया था कि I R C T C अगर आपको शेयर खरीदना है तो I R C T C का भाव ये नहीं है कि आप नीचे ले लिया, I R C T C आप तब लीजिएगा जब ये शेयर यहाँ पर सात सौ रुपये के ऊपर निकले, आपके पैसे बनेंगे और यहाँ पर पैसे बने तो सेम एज it is मैं यहाँ पर जब Stove Kraft की बात कर रहा हूँ तो ऐरे गहरे भाव पे नहीं लेना, है ना। ऐरे गहरे भाव पे लोगे तो हमेशा फंसते हुए नजर आओगे। दस परसेंट बीस परसेंट की तेजी ये बता रही है कि चीजें आगे के लिए ठीक हो रही है, बट ये, ये चीज अभी बता रही है कि अभी लेने लायक नहीं है, क्योंकि ऊपर जाके फंसाएंगे, फिर आप यहाँ पर परेशान होगे, आप लॉस में निकल जाओगे, फिर भगाएंगे, फिर कहोगे कि हम जब लेते हैं तो शेयर गिर जाता है, जब हम, अ, बेचते हैं तो शेयर भाग जाता है। तो वो यही कहानी है, इसी कहानी को आपको कैच करना पड़ेगा और जो हम अपने कोर्स में सिखाते हैं, बताते हैं क्यों, क्या, कैसे का जवाब देते हैं। तो वीडियो अच्छी लगे लाइक, कमेंट, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब करिए, हमारे, अ, हमारी इस जर्नी का हिस्सा बनिए, लाइक और कोर्स कर सकते हैं, सीख सकते हैं, काम कर सकते हैं हमारे साथ। So thank you so much, God bless.